सेट नंबर थ्री देखेंगे। इसमें सबसे पहला क्वेश्चन है, बिहार के मुख्यमंत्री ने महात्मा गांधी की 155वीं जयंती पर किस शहर में बापू टावर का लोकार्पण किया है? तो ये पटना में हो जाएगा, पटना। निम्नलिखित में से किस राज्य सरकार ने नशीली दवाओं की समस्या से निपटने के लिए संकल्प पहल की शुरुआत की है? तो ये आपका हो जाएगा हिमाचल प्रदेश ने किया है। विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार कौन सा देश जो है सार्वजनिक स्वास्थ्य समस्या के रूप में ट्रेकोमा को समाप्त कर दिया गया, दिया है और इस उपलब्धि हासिल करने वाला यह दक्षिणी, दक्षिण पूर्व एशिया जो है क्षेत्र का तीसरा देश बन गया है। तो ये भारत बन गया है, भारत। निम्न में से किस देश की यात्रा करने वाली राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू पहली भारतीय राष्ट्रपति बनी है? तो ये सारे ही हैं, अल्जीरिया, मलावी, मॉरिटानिया, इन सभी की यात्रा करने वाली बनी है। निम्नलिखित में से किस शहर में देश का पहला हिंदी साहित्य संग्रहालय स्थापित किया जाएगा? तो ये वाराणसी में स्थापित किया जाएगा। वैश्विक बहुआयामी गरीबी सूचकांक 2024 के बारे में कथन देखना है तो देखते हैं इसको। विश्व स्तर पर 112 देशों के 6.3 बिलियन लोगों में से 1.1 बिलियन लोग जो हैं बहुआयामी रूप से अत्यंत गरीब हैं। भारत में 234 मिलियन जो हैं लोग गरीबी में जी रहे हैं, जो कि सबसे अधिक संख्या में अत्यंत गरीब देशों में से एक है। तो ये सारा ही सही है, दोनों ही सही है, सी आंसर है। बंगाल की खाड़ी में आए चक्रवाती तूफान जो है दाना का नामकरण किस देश द्वारा किया गया है? तो ये दाना का नामकरण कतर के द्वारा किया गया। आईसीसी महिला टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप 2024 के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है बताना है। दोनों कथन सत्य हैं। इसका जो आयोजन हुआ है संयुक्त अरब अमीरात में, यूएई में हुआ है और न्यूजीलैंड की महिला टीम ने दक्षिण अफ्रीका को हराकर पहली बार यह खिताब अपने नाम किया है। दोनों ही कथन यहाँ पे सही था। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र जैव विविधता सम्मेलन जो है कॉप सिक्सटीन का आयोजन किस देश के कैली शहर में किया गया है? तो ये आपका हो जाएगा कोलंबिया, ठीक है, कोलंबिया हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस क्रिकेट टीम ने 344 रनों का टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में सबसे बड़ा स्कोर बनाया है? तो ये जिम्बाब्वे है। विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ ने भारत के पहले टीके जायवैक टीसीवी को सैद्धांतिक मंजूरी दी है। तो इसका संबंध किस बीमारी से है? तो टाइफाइड से ये संबंधित है। निम्नलिखित में से किस राज्य की एक चोटी का नाम छठे दलाई लामा के नाम पर तसांग यांग ग्यात्सो पीक रखा गया तसांग यांग ग्यात्सो पीक रखा गया है तो ये अरुणाचल प्रदेश, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश। विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग ने चार थोमेटिक हब्स, टी हब्स की स्थापना की घोषणा की है तो इससे संबंधित कूट का मिलान करना है और सही कूट देखना है। तो यहाँ पे सारे ही कूट सही है। क्वांटम कम्युनिकेशन आईआईटी मद्रास में, quantum sensing and metrology IIT Bombay और quantum material and devices IIT Delhi, quantum computing जो है ये भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु से संबंधित है। तो डी आंसर था, चारों सही था। भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने निम्नलिखित में से कहाँ भारतीय कला महोत्सव के पहले संस्करण का उद्घाटन किया है? पहले संस्करण का तो सिकंदराबाद, सिकंदराबाद हो जाएगा। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय द्वारा निम्न में से किस राज्य में ऑक्सीजन बर्ड पार्क का उद्घाटन किया गया है? तो ये आपका हो जाएगा बी, महाराष्ट्र। वर्ष 2024 का सशस्त्र शस्त्र रामानुजन पुरस्कार जो है किसको प्राप्त हुआ है? तो ये आपका हो जाएगा अलेक्जेंडर डन को, अलेक्जेंडर डन को। रोश हशनाह निम्न में से किस समुदायों में नौ वर्ष के रूप में मनाया जाता है? तो ये यहूदी मना, यहूदी में मनाया जाता है। निम्न में से किस भारतीय समुद्र तटों में रत, रेत में दबे द्वितीय विश्व युद्ध के समय पिल बॉक्स नजर आए हैं? तो ये आपका हो जाएगा सी, विशाखापट्टनम, विशाखापट्टनम। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और सत्य देखना है, तो दोनों ही सत्य हैं। भारत सरकार ने 3 अक्टूबर 2024 को मराठी, पाली, प्राकृत, असमिया और बंगाली को शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया है और तमिल भाषा को सर्वप्रथम शास्त्रीय भाषा के रूप में मान्यता दी गई है। बिल्कुल सही है। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है और इसमें गलत कथन देखना है। तो यहाँ पे देखिए केवल एक कथन गलत है, तो यहाँ पे जो फोर जो है ये गलत है, बाकी सही है। देख लीजिए, 1 अक्टूबर 2024 को अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस मनाया गया। सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय के द्वारा इसका आयोजन किया गया, बिल्कुल सही है। और वर्ष 2024 को जो थीम थी ये एजिंग विथ डिग्निटी इसका थीम था, तो केवल चौथा यहाँ गलत था। नेक्स्ट देखेंगे प्रोजेक्ट उद्भव क्या है, तो ये आ, समकालीन सैन्य प्रथाओं के साथ प्राचीन ज्ञान का संश्लेषण है। लिटिल प्रेस्पा झील जलवायु परिवर्तन के कारण लगभग सूख गया है, तो यह जो झील है किन देशों के साथ सीमा साझा करता है? तो ये आपका हो जाएगा अल्बानिया, अच्छा, ये बी है इसका आंसर। उत्तरी मैसेडोनिया और अल्बानिया और ग्रीस के साथ ये सीमा साझा करता है। हाल ही में भारत ने निम्नलिखित में से किन देशों के साथ विद्युत व्यापार को सुविधाजनक बनाने के लिए एक त्रिपक्षीय समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये आपका बी हो जाएगा, नेपाल और बांग्लादेश। नेपाल और बांग्लादेश। निम्नलिखित में से किस देश ने चागोस द्वीप समूह की संप्रभुता मॉरिशस को सौंपने की घोषणा की है? तो ये ब्रिटेन हो जाए, यूनाइटेड किंगडम है, यूनाइटेड किंगडम यूके। विश्व का प्रथम देश कौन है जिसने वित्त पोषित multi modal large language model को लॉन्च किया है? तो ये है भारत ने किया है, भारत ने। कोलंबो सुरक्षा सम्मेलन के सदस्य निम्न में से कौन कौन से देश हैं? तो ये आपका हो जाएगा आ, सारे ही हैं, भारत है, श्रीलंका, मालदीव, मॉरिशस और सेशल्स, पांचों हैं। ठीक है, तो डी आंसर था। पीएम जनजातीय उन्नत ग्राम अभियान जो है इसका आरंभ कहाँ से किया गया? तो इसका आरंभ जो है हजारीबाग से किया गया। नोबेल पुरस्कार 2024 के बारे में बताना है, तो इसमें कौन सा सही है देखना है, तो ये आपका हो जाएगा, तीनों ही सही है। रसायन विज्ञान का जो नोबेल पुरस्कार है ये डेविड बेकर, डे, डेमिस हसाबिस और जॉन जम्पर को मिला है। साहित्य का नोबेल पुरस्कार हांगकांग को मिला है और भौतिक विज्ञान का जो नोबेल पुरस्कार है ये जेफरी ई हिंटन और जॉन जे हॉपफील्ड को मिला है। तीनों सही है। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें, गलत कथन इसमें देखना है, तो ये दोनों ही सही है, कोई गलत नहीं है। आवास और शहरी मंत्रालयों के मंत्रालय ने नौ अक्टूबर 2024 को नई दिल्ली के विज्ञान भवन में विश्व पर्यावरण दिवस मनाया। कॉरपोरेट मामलों के मंत्रालय ने प्रधानमंत्री इंटर्नशिप योजना शुरू की है, तो दोनों ही कथन यहाँ सही है। आसियान भारत शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन किया गया है, तो ये लाओस में किया गया। टेलीमानस क्या है? तो टेलीमानस जो है मानसिक स्वास्थ्य सहायता एवं नेटवर्किंग है, टोल फ्री मानसिक स्वास्थ्य हेल्पलाइन है और मानसिक संकट का सामना कर रहे व्यक्तियों को परामर्श संबंधी सेवाएं देना है। सारे ही कथन यहाँ पे सही है। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और सत्य कथन देखना है, तो सारे कथन सत्य हैं। महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने 2 अक्टूबर से 11 अक्टूबर तक अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस के 10 दिवसीय राष्ट्रव्यापी उत्सव का नेतृत्व किया है। अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस 2024 की थीम क्या रही? तो girls vision for the future था इसका theme. PM electric drive revolution in innovative vehicle एनहांसमेंट जो है योजना पीएम ई ड्राइव इसका नाम है। तो योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो इसका मुख्य उद्देश्य है इलेक्ट्रिक वाहनों को अपनाने में तेज़ी लाना, देश भर में आवश्यक जो चार्जिंग और संरचना है इसको स्थापित करना और स्वच्छ और अधिक संधारणीय परिवहन साधनों को बढ़ावा देना है। मंत्रालय इलेक्ट्रिक वाहन खरीदने वालों के लिए ई वाउचर प्रस्तुत करेगा। तो डी है इसका आंसर। भारतीय football team SAFF under seventeen championship को निम्नलिखित में से किस देश को हराकर विजेता बनी है? तो ये आपका हो जाएगा बांग्लादेश। बांग्लादेश। क्लाउडिया सोनबाम निम्न में से किस देश के पहली महिला राष्ट्रपति बनी है? तो ये बनी है मेक्सिको। हाल ही में हरिकेन मिल्टन जो है निम्न में से किस देश को प्रभावित किए हैं? तो ये आपका जो है हरिकेन फ्लोरिडा को प्रभावित किया है। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और सत्य देखना है। तो यहाँ पे जो है दोनों सत्य है। भारत की जैव अर्थव्यवस्था वर्ष 2024 में 103 130 बिलियन डॉलर से अधिक हो गई और वर्ष 2030 तक 300 बिलियन डॉलर तक पहुँचने का अनुमान है। दोनों ही कथन यहाँ पे सही है। निम्नलिखित में से कहाँ देश के पहले अत्याधुनिक जेन नेक्स्ट लैब का नीति आयोग के सीईओ बीवीआर सुब्रमण्यम ने उद्घाटन किया है? तो ये कहाँ पे है? तो ये आपका हो जाएगा गया में। अड़तीसवें राष्ट्रीय खेल से संबंधित निम्नलिखित गलत कथन का चयन करना है। तो वो सारे कथन सही हैं। इसका आयोजन 28 जनवरी से 14 फरवरी 2025 तक किया जाएगा। अड़तीसवां राष्ट्रीय खेल की मेजबानी उत्तराखंड करेगा। उत्तराखंड में होने वाले अड़तीसवां राष्ट्रीय खेलों में विंटर गेम्स को भी शामिल किया गया है। तो ये सारे सही हैं। 2 अक्टूबर से 6 अक्टूबर 2024 तक पोषण और विशेष आहार उपयोग के लिए खाद्य पदार्थों पर कोडेक्स समिति के चौवालीसवें सत्र का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये आपका जर्मनी में। इन कथनों पर विचार करना है, सही कथन देखना है। तो यहाँ पे जो सही है आ, सारे ही हैं। केंद्र सरकार ने कैमूर जिला में बिहार के दूसरे बाघ अभ्यारण्य के लिए सैद्धांतिक मंजूरी दे दी है। राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण ने अपनी बारहवीं बैठक के दौरान कैमूर वन्य जीव अभ्यारण्य को बाघ रिजर्व के रूप में नामित करने के लिए सैद्धांतिक मंजूरी दे दी है। सही का दोनों सही था। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 2025 से 27 के कार्यकाल के लिए सैंतालीस सदस्यीय मानव अधिकार परिषद में 18 नए सदस्यों का चुनाव किया है। तो इनमें से कौन सा देश शामिल है बताना है। तो सारे ही शामिल है, बोलीविया, कोलंबिया, साइप्रस, थाईलैंड, ये सारे थे। हाल ही में किस देश ने इजराइल के साथ राजनयिक संबंध तोड़ने की घोषणा की है? तो ये किया है निकारागुआ ने। निकारागुआ। जातिगत सर्वे करने वाला दूसरा राज्य बन गया है तो ये आंध्र प्रदेश बन गया है। ठीक है।
आंध्र प्रदेश। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और असत्य कथन देखना है। तो दोनों ही सत्य है। विश्व बैंक ने अपने बिजनेस रेडी इंडेक्स का पहला संस्करण लॉन्च किया है और यह जो है चौवन देशों का मूल्यांकन करता है। दोनों कथन सही है। वैज्ञानिकों ने नासा के जेम्स वेब टेलीस्कोप का उपयोग करके कैरोन उपग्रह पर कार्बन डाइऑक्साइड और हाइड्रोजन पेरोक्साइड का पता लगाया है। तो कैरोन जो है निम्नलिखित में से किसका उपग्रह है? तो ये आपका हो जाएगा प्लूटो का। ई माइग्रेट पोर्टल और मोबाइल ऐप को निम्नलिखित में से किस मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया है? तो ये आपका डी हो जाएगा, विदेश मंत्रालय और श्रम एवं रोजगार मंत्रालय के द्वारा। डिप्थीरिया के बढ़ते मामलों के बीच विश्व स्वास्थ्य संगठन की टीम निम्नलिखित में से किस शहर का दौरा दौरा किया है? तो ये मंदसौर मध्य प्रदेश हो जाएगा। हाल ही में भारत ने निम्नलिखित में से किस देश के साथ ऑडियो विजुअल सह निर्माण समझौते पर हस्ताक्षर किया है? तो ये आपका कोलंबिया हो जाएगा। पतन, पोत परिवहन और जलमार्ग मंत्रालय ने क्रूज भारत मिशन शुरू किया है। तो इससे संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है और यहाँ केवल कौन सा सत्य है? तो ये मिशन तीन चरणों में है, केवल यहाँ पे ए ही सत्य है। तो सेट नंबर चार देखेंगे, इनमें से नियुक्तियों के संबंध में कौन सुमेलित है? तो सारे ही सुमेलित है। राजा रणधीर सिंह जो है एशियाई ओलंपिक परिषद के अध्यक्ष बने हैं। अतीशी दिल्ली की मुख्यमंत्री बनी है। आलोक रंजन जो है एनसीआरबी के प्रमुख बने हैं। हाल ही में गोवा शिपयार्ड लिमिटेड द्वारा भारतीय तटरक्षक बल के लिए पहले स्वदेशी रूप से निर्मित प्रदूषण नियंत्रण पोत का लॉन्च किया गया है। तो इसका नाम क्या है? इसका नाम है समुद्र प्रताप। समुद्र प्रताप। महिला एशियाई चैंपियन ट्रॉफी 2024 के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो ये आपका हो जाएगा तीनों कथन सत्य है। बिहार में पहली बार वुमेन्स एशियन चैंपियंस ट्रॉफी का आयोजन किया जा रहा है। इस चैंपियंस ट्रॉफी में छह देशों भारत, चीन, जापान, दक्षिण कोरिया, मलेशिया और थाईलैंड की महिला हॉकी की टीमें भाग लेंगी। और प्रतियोगिता का शुभांकर जो है गुड़िया, गुड़िया बिहार की राज्य पक्षी गौरैया से प्रेरित है। गुड़िया के हाथ में हॉकी स्टिक हॉकी प्रतियोगिता का प्रतीक चिन्ह है। तो तीनों यहाँ पे सही है। निम्नलिखित में से कौन पेरिस पैरालंपिक 2024 में ट्रैक एंड फील्ड स्पर्धाओं में दो पैरालंपिक पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला बन गई हैं? तो ये आपका हो जाएगा प्रीति पाल बनी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नई दिल्ली में जिला न्यायाधीशों के सम्मेलन में भारत के सर्वोच्च न्यायालय की।
कौन सी वर्षगांठ के उपलक्ष्य में एक स्मारक डाक टिकट जारी किया है? तो ये आपका हो जाएगा पचहत्तरवीं, सेवेंटी फाइव। हाल ही में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने सर्वोच्च न्यायालय के नए ध्वज और प्रतीक चिन्ह का अनावरण किया है। इसके संबंध में सत्य बताना है। दोनों ही सही है। नया ध्वज जो है नीले रंग का है और इसमें जो है अशोक चक्र, सर्वोच्च न्यायालय भवन और भारत का संविधान प्रमुखता से अंकित है और प्रतीक चिन्ह में देवनागरी लिपि में अंकित है यतो धर्मस्ततो जय, यतो धर्म अस्ततो जय वाक्यांश शामिल है, जिसका अर्थ है जहाँ धर्म है वहाँ विजय है। यह महाभारत से लिया गया है। ठीक है, आगे देखेंगे सशक्त एवं सुरक्षित भारत सशस्त्र बलों का रूपांतरण विषय पर आधारित पहला दो दिवसीय संयुक्त कमांडर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया है? तो ये लखनऊ में। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है और यहाँ पे देखना क्या है, देखना है सही, अच्छा असत्य देखना है, तो दोनों ही कथन सही है। संथाल परगना में घुसपैठ की स्थिति की जांच के लिए फैक्ट फाइंडिंग कमेटी का गठन किया गया। इस कमेटी में केंद्रीय गृह सचिव और राज्य के मुख्य सचिव प्रमुख सदस्य होंगे। दोनों कथन यहाँ सही है, सी था इसका आंसर। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है और सत्य कथन देखना है, तो इसका देखेंगे हम लोग। प्रत्येक वर्ष 14 सितंबर को भारत में हिंदी दिवस मनाया जाता है, बिल्कुल सही है। 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा ने देवनागरी लिपि में हिंदी को भारत की आधिकारिक भाषा के रूप में मान्यता प्रदान की थी, तो दोनों कथन सही है। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और सत्य देखना है, कितने कथन सत्य हैं, तो यहाँ पे सारे कथन सत्य हैं। स्वच्छ भारत मिशन की थीम क्या थी? स्वभाव स्वच्छता, संस्कार स्वच्छता, फोर एस था 2024 के साथ। नई दिल्ली में एक अभियान की शुरुआत की गई थी। वर्ष 2017 से शुरू हुआ स्वच्छता ही सेवा अभियान हर साल स्वच्छ भारत दिवस आगमन से पहले आयोजित किया जाता है। 2 अक्टूबर को महात्मा गांधी की जयंती के उपलक्ष्य में श्रद्धांजलि के रूप में मनाया गया है जाता है। स्वभाव स्वच्छता, संस्कार स्वच्छता की थीम पर आधारित यह अभियान जो है 17 सितंबर से शुरू होकर 2 अक्टूबर को समाप्त होगा। तो ये सारे कथन सही थे। सारागढ़ी के युद्ध के संबंध में कौन सा कथन गलत है? तो दोनों ही कथन सही है। इस वर्ष इस युद्ध की एक सौ सत्ताईसवीं वर्षगांठ मनाई गई और इस युद्ध का नेतृत्व जो किया था हवलदार ईसार सिंह ने किया था। भारतीय न्याय संहिता बीएनएस के तहत सजा दिलाने में देश का पहला जिला निम्नलिखित में से कौन बन गया है? तो ये सारण बन गया है, सारण। हाल ही में मारबर्ग वायरस रोग का प्रकोप इनमें से किस देश में देखा गया है? तो ये रवांडा में। पंद्रह नेक्स्ट है, सितंबर 2024 में भारत निम्नलिखित में से किस देश के साथ द्विपक्षीय निवेश संधि पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये उज्बेकिस्तान हो जाएगा, उज्बेकिस्तान। नेक्स्ट है, हाल ही में पौमई नागा जनजाति ने अपने क्षेत्र में जंगली जानवरों और पक्षियों के शिकार, जाल बिछाने और मारने पर प्रतिबंध लगा दिया है। यह जनजाति निम्न में से किस राज्य में बहुलता में पाई जाती है? तो ये मणिपुर और नागालैंड में। दूसरा है, दो है, पहला दूसरा, मणिपुर और Nagaland. Agro forestry missing trees for the forest शीर्षक से एक वर्किंग वर्किंग पेपर निम्नलिखित में से किस संस्था द्वारा जारी किया गया है? तो ये आपका हो जाएगा प्रधानमंत्री की आर्थिक सलाहकार परिषद के द्वारा। हाल ही में वैश्विक नेताओं ने रोगाणुरोधी प्रतिरोध के बढ़ते खतरे से निपटने के लिए घोषणा पत्र को अपनाया है। इससे संबंधित कौन सा कथन गलत है बताना है। तो गलत यहाँ पे ए है, ठीक है, गलत है। जो सही है देख लीजिए, रोगाणुरोधी प्रतिरोध उस स्थिति को कहा जाता है जब कोई बैक्टीरिया, वायरस, कवक और परजीवी दवाओं पर प्रतिक्रिया करना बंद कर देते हैं। रोगाणुरोधी प्रतिरोध से संबंधित विजन जो है 2030 की रूपरेखा तैयार की गई है। तो यहाँ बी सी सही था। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें, सत्य कथन देखना है तो ये आपका डी हो जाएगा। सारे कथन सत्य हैं। केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री अमित शाह ने 10 सितंबर 2024 को नई दिल्ली में भारतीय साइबर अपराध समन्वय केंद्र के प्रथम स्थापना दिवस समारोह को संबोधित किया और इस अवसर पर गृह मंत्री साइबर धोखाधड़ी न्यूनीकरण केंद्र राष्ट्र को समर्पित किया गया। दोनों कथन सही था। भारत निम्नलिखित में से किस संगठन के पहली संयुक्त मंत्री स्तरीय बैठक में शामिल हुआ है? तो ये आपका हो जाएगा कमिटी ऑफ टेन ग्रुप और एल सिक्सटी नाइन ग्रुप, ये बी है आंसर। कैरेबियन क्षेत्र का ऐसा पहला देश बन गया है जिसने भारत की unified payment interface UPI platform को अपनाया है। तो ये आपका हो जाएगा त्रिनिदाद, त्रिनिदाद और टोबैगो। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस अवधि के लिए प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना फोर को स्वीकृति दी है? तो ये आ, वर्ष 2024-25 से 2028-29 की अवधि के लिए। एशिया पावर इंडेक्स 2024 के अनुसार सबसे शक्तिशाली देशों की सूची में तो ये यूएसए सूची है? तो ये यूएसए पहले स्थान पे और चीन दूसरे स्थान पे है। रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन डीआरडीओ ने निम्नलिखित में किस संस्थान के शोधकर्ताओं के साथ मिलकर एक bullet proof jacket advance ballistic for high energy defeat को विकसित किया है? तो ये आपका हो जाएगा आईआईटी दिल्ली आईआईटी दिल्ली। निम्नलिखित में से किस विश्वविद्यालय में तमिल भाषा के अध्ययन के लिए तिरुवल्लुवर पेपर की स्थापना की गई है? तिरुवल्लुवर चेयर की स्थापना की गई, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा ह्यूस्टन विश्वविद्यालय। निम्नलिखित में से किसकी खोज की सौवीं वर्षगांठ 2024 में मनाई जा रही है? तो ये सिंधु सभ्यता की खोज। Minerals security partnership finance network को हाल ही में लॉन्च किया गया है, तो इसके बारे में कौन सा कथन गलत है? तो यहाँ केवल पहला गलत है, दूसरा तीसरा सही है, देख लेते हैं। यह नेटवर्क, आंसर इसका ए होगा, ठीक है, क्योंकि गलत पूछा है। सही देख लेते हैं। यह नेटवर्क वैश्विक महत्वपूर्ण खनिज आपूर्ति श्रृंखलाओं में सतत निवेश को बढ़ावा देगा और इसमें ऐसे खनिजों के उत्पादन, प्राप्ति, प्रोसेसिंग, रिसाइकलिंग, रिकवरी परियोजनाओं में निजी क्षेत्र से पूंजी जुटाना शामिल है। हाल ही में उड़ीसा के किस जनजाति को अनुसूचित जनजाति एवं अन्य पारंपरिक वन निवासी वन अधिकारों की मान्यता अधिनियम 2006 के तहत औपचारिक रूप से अधिकतम अधिकार प्रदान किए गए हैं? तो ये आपका बी हो जाएगा, मनकीडिया जनजाति, मनकीडिया जनजाति। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है और सही कथन देखना है, तीनों ही सही है। नेपाल, तो नेपाल जो है व्यापार सांख्यिकी के अनुसार नेपाल का सबसे बड़ा व्यापारिक साझेदार भारत है। सितंबर 2024-25 के मध्य तक भारत के साथ नेपाल का व्यापार घाटा एक सौ उनचास पॉइंट एक सात बिलियन रुपए था। नेपाल का सबसे बड़ा निर्यात गंतव्य भारत है, जबकि नेपाल भारत का सत्रहवां सबसे बड़ा निर्यात गंतव्य है। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक द्वारा आयोजित सोलहवीं Asian organisation of supreme audit institution सभा का आयोजन ये कहाँ किया गया? तो ये किया गया नई दिल्ली में। भारत ने निम्नलिखित में से किस देश के साथ राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए सेमीकंडक्टर फैब्रिकेशन प्लांट स्थापित करने हेतु समझौता किया है? तो यूएसए हो जाएगा। ग्लोबल डिजिटल कॉम्पैक्ट ये क्या है? तो ये संयुक्त राष्ट्र की एक पहल है जिसके तहत यूएन सदस्य देशों के समूह द्वारा डिजिटल प्रौद्योगिकी को किस प्रकार नियंत्रित किया जाना चाहिए, इस पर साझा सिद्धांतों और दिशा निर्देशों का एक सेट बनाया जाना है। नेक्स्ट है, सूक्ष्म लघु उद्योगों के लिए ऋण गारंटी निधि ट्रस्ट के तहत कितने करोड़ रुपए के लिए ऋण गारंटी को मंजूरी दी गई है? तो ये आपका एक लाख करोड़ रुपए। हाल ही में चर्चा में रहा बराक भुवन वन्य जीव अभ्यारण्य निम्न में से कहाँ?
किस देश में है? तो ये आपका हो जाएगा भारत में स्थित है। तो इसको कैंसर मून शॉट पहल जो है इनमें से किस देशों की संयुक्त पहल है? तो भारत है, संयुक्त राज्य अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, जापान, डी है इसका आंसर। महाराष्ट्र सरकार ने पुणे हवाई अड्डे का नाम बदलकर निम्न में से किस संत के नाम करने की संबंधित घोषणा किया है? तो ये आपका हो जाएगा बी Sant Tukaram, Sant Tukaram. National conclave on gender mainstreaming की मेजबानी निम्न में से किस मंत्रालय के द्वारा किया गया है? तो ये आपका ग्रामीण विकास मंत्रालय। अभ्यास ईस्टर्न ब्रिज का सातवां संस्करण किन दो देशों के बीच हो रहा है? भारत ओमान। ठीक है, नगर वन योजना के संबंध में बताना है। तो नगर वन योजना के संबंध, इस योजना के तहत सौ दिनों में 111 नगर वनों को मंजूरी दी गई है। इस योजना की शुरुआत जो है 2020 में किया गया था। राष्ट्रीय प्रतिपूरक वन रोपण प्रबंधन एवं योजना प्राधिकरण के राष्ट्रीय कोष की वित्तीय सहायता से 2027 तक 1000 नगर वन विकसित करना है। तीनों कथन सही है। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और असत्य देखना है। तो यहाँ पे कोई असत्य नहीं है। राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू ने 11 सितंबर 2024 को राष्ट्रपति भवन में नर्सिंग पेशेवरों को 2024 के लिए राष्ट्रीय फ्लोरेंस नाइटिंगेल पुरस्कार सम्मानित किया है। फ्लोरेंस नाइटिंगेल की जयंती पर प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस 12 मई को मनाया जाता है। दोनों कथन सही है। बिहार स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय भवन का शिलान्यास किया गया, तो यह आपका हो जाएगा पटना में। निम्न कथनों पर विचार करना है और गलत कथन देखना है, तो केवल दूसरा यहाँ गलत है। पहला देख लीजिए, 1236 करोड़ रुपए लागत से अंतरिक्ष यान वीनस ऑर्बिटर मिशन के विकास को मंजूरी दिया गया है। हाल ही में इंटरनेशनल बिग कैट के अलायंस में शामिल होने वाले जो देश हैं ये कौन है? तो ये आपका हो जाएगा निकारागुआ, ईस्ट स्वातिनी और सोमालिया है। वित्त मंत्रालय के द्वारा शुरू की गई विवाद से विकास विवाद से विश्वास योजना है, सॉरी, विवाद से विश्वास योजना 2024 2.0 शुरू किया गया है। तो निम्न में से किस कर व्यवस्था के सुधार से ये जुड़ा हुआ है? तो ये आपका हो जाएगा प्रत्यक्ष कर। फूड इम्पोर्ट रिजेक्शन अलर्ट जो है F I R A food import rejection alert जो है नामक ऑनलाइन जो पोर्टल फसाई द्वारा वैश्विक खाद्य नियामक शिखर सम्मेलन 2024 के दूसरे संस्करण में लॉन्च किया गया है। तो ये इसका आयोजन कहाँ किया जा रहा है? ये नई दिल्ली हो जाएगा। भारतीय अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2024 का आयोजन 30 नवंबर से 3 दिसंबर के बीच किया जाएगा। तो ये कहाँ किया जाएगा? गुवाहाटी में किया जाएगा, गुवाहाटी में। हाल ही में लॉन्च की गई स्वास्तिक पहल के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार करें। तो दोनों कथन सही है। इसे सी एस I R द्वारा लॉन्च किया गया है और इसका मुख्य उद्देश्य भारत के पारंपरिक ज्ञान का प्रसार करना है। निम्नलिखित में से किस राज्य में अमूर फाल्कन के शिकार पर प्रतिबंध कर दिया गया है? तो ये आपका हो जाएगा मणिपुर, ठीक है, मणि मणिपुर। प्रोजेक्ट 200 के संबंध में कौन सा गलत कथन है? तो यहाँ पे कोई गलत नहीं है, देख लेते हैं। बेंगलुरु स्थित अंतरिक्ष स्टार्टअप बेलाट्रिक्स एरोस्पेस ने प्रोजेक्ट 200 का अनावरण किया। इसे अल्ट्रा लो अर्थ ऑर्बिट पर संचालित करने के लिए डिजाइन किया गया है। अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी और अन्वेषण में निजी भागीदारी को प्रोत्साहित करेगा। ये सारे सही थे। निम्नलिखित में से किस देश को विश्व स्वास्थ्य संगठन ने कुष्ठ रोग का उन्मूलन करने वाला विश्व का पहला देश घोषित किया गया है? तो ये जॉर्डन है, जॉर्डन। भारत सरकार ने निम्न में से किस राज्य की सीमा के साथ बाड़ लगाने को सैद्धांतिक मंजूरी दे दी है? तो ये म्यांमार के साथ, भारत म्यांमार सीमा पे बाड़ लगेगा।